Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. किसी भी वजह से अगर कान में दर्द है तो क्या कुछ घरेलू नुस्खे की मदद से इंस्टेंट रिलीफ मिल सकता है? आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे। तो मैं हूं डॉक्टर पूनम और आप देख रहे हो मेरा चैनल स्माइल ओपनली। कान का दर्द बहुत कष्टदायक हो सकता है, ऐसे में तुरंत राहत के लिए कुछ घरेलू नुस्खे जान लें ताकि ज़रूरत के समय दर्द से छुटकारा मिल सके। कान में दर्द कभी भी कहीं भी हो सकता है और इसके पीछे कई कारण होते हैं। बैक्टीरिया इन्फेक्शन से लेकर कान में फोड़ा या दांत का दर्द भी कान के दर्द के लिए दोषी हो सकता है। कान के दर्द के लिए ईयर ड्रम पर जमा वैक्स भी जिम्मेदार हो सकता है। कारण चाहे कुछ भी हो, आप तुरंत डॉक्टर के पास नहीं जा सकते और इस अंतराल में कान का दर्द बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। ऐसे में कुछ घरेलू नुस्खे काम आएंगे और इन घरेलू नुस्खों की मदद से आप तुरंत कान के दर्द में राहत पा सकते हैं, जैसे कि गर्म सिकाई और ठंडी सिकाई। कान में किसी भी तरह का दर्द हो, सिकाई हमेशा ही कारगर होती है। गर्म और ठंडी सिकाई को बारी-बारी से करें। पहले एक कपड़े को प्रेस की मदद से गर्म करें और उसे पाँच मिनट कान पर रखें। इसके बाद पाँच मिनट आइस पैक लगाएं। आपको एक से दो बार में ही आराम मिल जाएगा। गर्म सेक से मांसपेशियां रिलैक्स होती हैं और ठंडे से नसें सुन्न हो जाती हैं। इससे दर्द में तुरंत राहत मिलती है। नेक्स्ट है लहसुन का तेल। लहसुन में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है जो सूजन कम करता है। यही कारण है कि लहसुन कान के दर्द से राहत देने में कारगर है। लहसुन में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी हो प्रॉपर्टी भी होती है जिससे किसी भी इन्फेक्शन के कारण होने वाले दर्द में आराम मिलता है। एक चम्मच सरसों या तिल के तेल को हल्की आंच पर गर्म करें और उसमें दो से तीन महीन कटे लहसुन डाल दें। लहसुन के भूरा होने तक तेल को गर्म करें और फिर इसे छान लें। तेल को गुनगुना होने दें और फिर कान में डाल लें। इसके बाद कान को रुई से बंद कर दें। आपको 10 मिनट में ही आराम मिल जाएगा। नेक्स्ट है अदरक का रस। अदरक में भी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है जो कान के दर्द से आराम देने में सहायक है। अदरक का रस निकालकर उसे उंगली या कॉटन बॉल की मदद से कान के बाहरी हिस्से पर लगाएं। ध्यान रखें, इसे कान के अंदर नहीं डालना है। आप लहसुन लहसुन की तरह ही अदरक का भी तेल बना सकते हो।
गर्दन की एक्सरसाइज करें। हमारे कान गले से अंदर से जुड़े रहते हैं। कई बार किसी नस के दब जाने से भी काम, कान में दर्द हो सकता है। इससे राहत के लिए गर्दन स्ट्रेच करना आरामदायक हो सकता है। सबसे पहले तो दोनों पैरों को ज़मीन पर रखकर सीधे बैठ जाएं। फिर गर्दन को आगे और पीछे धीरे धीरे रोटेट करें। इसके बाद गर्दन को गोल गोल घुमाएं और स्ट्रेच करें। इसे पाँच से छः बार करने से आपको आराम ज़रूर मिलेगा। नेक्स्ट है पेन किलर का सहारा भी ले सकते हैं। आप ओवर द काउंटर दवा जैसे इबुप्रोफेन, एसिटामिनोफेन के सेवन से भी आपको कान के दर्द में त्वरित आराम मिलता है। अगर बच्चों को अगर आपको दवा देनी है तो आप डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें। बिना डॉक्टर की एडवाइस या बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन आप बच्चों को मेडिसिन नहीं दीजिए। और मेडिसिन की जगह अगर आप घरेलू नुस्खे यूज़ करें तो वो काफ़ी अच्छे रहेंगे आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अगर कान के दर्द से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.